जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
Twitter के प्रति इसी नीति पर जहाँ भारत सरकार को चलना चाहिए था, वो उसी पुराने ढर्रे पर चलने लगी जो अश्विनी वैष्णव के आईटी मंत्रालय संभालने के पूर्व था। जहाँ एक और भारत के हित में बात कर रहे किसी भी ट्वीट को भारत विरोधी तत्वों के रिपोर्ट करने पर Twitter तत्काल ही हटा देता है, वहीं भारत से जुड़े और असल में भारत के विरुद्ध चल रहे एजेंडे को रिपोर्ट करने के बाद भी Twitter के कान पर जू नहीं रेंगती और वह संबंधित किसी भी ट्वीट को हटाने का काम नहीं करता। यह हमारे मंत्रालयों की ही, विशेषकर नए आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव की ही खामी है कि Twitter इतना फड़फड़ा रहा है। ऐसे में इस बात की संभावना भी तेज है कि अगर जल्द ही वैष्णव Twitter पर लगाम नहीं लगाते हैं तो उन्हें खुद इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है भारत का सबसे बड़ा अल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊंगा कि Twitter कैसे सरकार की नीतियों को चुनौती देते हुए fake news को बढ़ावा दे रहा है और हमारे आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं। तो अविलंब आरंभ करते हैं। दरअसल बीते रविवार को कर्नाटक के शिवमोगा में मारे गए बजरंग दल के कार्यकर्ता हर्षा को आतंकवादी के रूप में संदर्भित करते हुए एक विदेशी पत्रकार सीजे वेरलेमैन ने एक ट्वीट किया और दावा किया कि पिछले साल अक्टूबर में त्रिपुरा में हुई सांप्रदायिक हिंसा के पीछे बजरंग दल का हाथ था। वेरलेमैन ने Twitter पर लिखा, हिंदू चरमपंथी समूह बजरंग दल का एक आतंकवादी जिसने नवंबर में त्रिपुरा में मुसलमानों के खिलाफ आतंकवादी हमलों की लहर को अंजाम दिया था, कल रात कर्नाटका में मारा गया। इस ट्वीट पर जब भारतीय और गैर भारतीय दोनों तबकों ने रिपोर्ट किया तो Twitter को विवश होकर इस पर गौर करना पड़ा। यद्यपि उसने गौर तो किया, पर उसे यह ट्वीट अराजक नहीं लगा, जिसका संदेश विदेशी पत्रकार सीजे वायरलेमैन के पास भी गया और अंत में Twitter की ओर से यह कहा गया, हमने रिपोर्ट की गई सामग्री की जांच की है और पाया है कि यह Twitter कानूनों के तहत हटाने के अधीन नहीं है। तमाम लोगों की ओर से सीजे वेरलेमैन को रिपोर्ट करने के बाद भी जब Twitter ने उनके ट्वीट को नहीं हटाया तो इससे विदेशी पत्रकार सीजे वेरलेमैन को और बल मिल गया और उन्होंने Twitter की ओर से आए संदेश का स्क्रीनशॉट ट्वीट करते हुए कहा, प्रिय हिंदुत्व फांसीवादियों, अब आप मौत की धमकियों और मेरे ट्वीट को बड़े पैमाने पर रिपोर्ट करने से रोक सकते हैं। ध्यान देने वाली बात है कि वर्ष 2019 में मोदी कैबिनेट में रविशंकर प्रसाद को देश का आईटी मंत्री बनाया गया था, परंतु उनके रहते Twitter जैसे तमाम सोशल मीडिया माध्यमों से भारत के प्रति चूक और भारत विरोधी एजेंडे को परोसने का काम हुआ। ऐसे में जब 2021 में मंत्रिमंडल में फेरबदल हुआ तो आईटी मंत्रालय की जिम्मेदारी अश्विनी वैष्णव को दी गई। पिछले वर्ष ही देश में नए आईटी नियम लागू हुए थे, जिनको मानने में Twitter ने काफी आनाकानी की थी, जिसके कारण भारतीय न्यायपालिका से पड़ी लताड़ ने Twitter को उसकी औकात याद दिला दी थी। शायद कुछ ऐसा ही इलाज Twitter को पुनः चाहिए, क्योंकि अब वो भारत विरोधी एजेंडे को गलत नहीं मानता, पर यदि कोई भारत के हित में ट्वीट करता है तो वो Twitter गाइडलाइन का उल्लंघन बता दिया जाता है। जिस प्रकार वेरलेमैन के विवादास्पद ट्वीट को Twitter ने हटाने से या उस पर सख्त कार्रवाई करने से पल्ला झाड़ा है, वो तमाचा है हर उस भारतीय के लिए जो अपने हितों की रक्षा स्वयं करने के लिए ऐसी विषैली ताकतों से भिड़ तो रहा है, परंतु संबंधित आईटी मंत्रालय के कानों में जू तक नहीं रेंग रही।
जिस प्रकार रविशंकर प्रसाद के आईटी मंत्री रहते Twitter ने अपनी मनमानी की थी, अब अश्विनी वैष्णव जो कि पूर्व में एक वरिष्ठ आईएएस अफसर भी रह चुके हैं, उनके आने से भी कोई बड़ा परिवर्तन नजर नहीं आ रहा। आज भी हाथ बंधे हुए ही नजर आ रहे हैं, जो कि काफी निंदनीय कृत्य है। मंत्री और मंत्रालय से आशान्वित होकर जनता कई बार सोशल मीडिया पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे चुकी है, परंतु अश्विनी वैष्णव के नेतृत्व वाला यह मंत्रालय क्या कर रहा है कुछ कहा नहीं जा सकता। रही बात विदेशी पत्रकार सीजे वेरलेमैन की, तो कर्नाटक के पुलिस प्रमुख ने बीते रविवार को शिवमोगा में मारे गए बजरंग दल के कार्यकर्ता हर्षा को आतंकवादी के रूप में संदर्भित करने के लिए सत्यता बताने का काम किया। सीजे वेरलेमैन के ट्वीट पर प्रतिक्रिया देते हुए कर्नाटक के पुलिस महानिदेशक डीजीपी प्रवीण सूद ने Twitter पर लिखा, यह बिल्कुल गलत है, मौत का आतंकवाद या त्रिपुरा से कोई संबंध नहीं है। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि Twitter को इतनी हिम्मत हो गई है कि एक पुलिस महकमे के उच्चतम पद पर बैठे अफसर की बात को भी उसने नजरअंदाज करते हुए ऐसे तुच्छ और लाइमलाइट के भूखे विदेशी पत्रकार सीजे वेरलेमैन को सही साबित कर दिया और उसके घटिया ट्वीट को रिपोर्ट करने वाले सभी लोगों को गलत बता दिया। यह हमारी ही कमी है जो सरकार में बैठे कुछ मंत्री अपने कर्तव्य पथ से विमुख होकर पूरी सरकार को सवालों के घेरे में खड़ा करने का काम कर रहे हैं। निसंदेह अश्विनी वैष्णव को मनमानी कर रहे Twitter पर शिकंजा कसते हुए उससे जवाब मांगना चाहिए और Twitter के भारतीय मुख्यालय के अधिकारियों को तलब करना चाहिए।